तो आज शरतपुर्णिमा के दिन बहुत ही बहुत ही विशेश हमारे ठागुरुझज आज क्या आकत्त ए महाराद तो महाराद के बारे में आपको में बताऊंगा कि इस महारास में स्वयम जो की भोले नाथ हमारे भोले बाबा है शिव जी वो भी इस महारास में प्रवेश्च करते हैं और साध में नारद मुनी भी आते हैं इस रास में तो उसका पूरा में वर्डन में भी आपको बताऊंगा कि कि इस परकार महादेव और यह सब फाइनल करते हैं और विंदा देवी के एंडर कई लाख होते हैं जो कि डिसाइड करते हैं और वो बताते हैं ब्रज में कहां कहां क्या क्या अपडेट है तो आके विंदा देवी को पूरा रिपोर्ट करते हैं जैसे कि गुप्त चर है और विंदा देवी को पूरा ब् या रास हो सकता है तो यह सब चीजे होने के बाद सब पुर्गाम बन गया तो जैसे शरग्पुनिमा आई तो शरग्पुनिमा के दिन सभी ब्रज की जीतिनी गोपिया है सभी गोपिया और भगवान कृष्ण भी महारास के लिए त्यार हो रहते हैं उसमें क्या हुआ महादे पूंभान घ़िना है जो शिव जी है वह भधावान के अनन्य भब के और राम और पिस्ट में कोय अधर नहीं है तो शीवि ढहां का कोल भी अव्तार dice करने का वह a wrap करने horror पाभ भागता में बताए लिए जब शीव जी इस चारखी तो उसमें नारच जी वहां बुजर रहे थे हैं और नारजी से पूछा कि आप कहां जा रहे हैं तो नारजी ने बताया कि मैं अभी ब्रज में जा रहा हूं भवान का महाराज सुने वाला है तो भवान तो महादेव भी खुश हो गया रहे हैं आप जा रहे तो मुझे भी जाने की इच्छा होई थी तो चारा जी और शिव जी चले ब्रज के लिए लेकिन दिक्कत था कि रास में तो सिर्फ गोपिया लावड हैं तो ऐसे पुरुष शरी में तो नहीं परमीशन मिलेगा अंदर नहीं जाने दिया जाएगा तो क्या आज भी विंदावन से जाना दूर नहीं पास नहीं है मान सरोबर जिसको बोलते जहां राधरा नहीं पर मान करकर बैठी तो उस सरोबर में आज भी कहा जाता है अगर कोई शुद्भक्ति से भक्ति भाव से अगर जाता है उस रोबर मना आतक उसको भी गोती का शरीप रात तो आप सब ध्यान से अगर आपको अभी गलती से जाकर नाहीं आप बनना पुरूष से इस्तरी बन जाएंगे आप सब तो क्या हो जब इस कुंड में गये और शिव जी औ और महाराश में जैसे महादेव और जैसे नारजी प्रवेश किये तो अब गोपियों का usually we all इंन्हें तरिका और महादेव को तर्फान नाचें स điều करने आता है कि कों सी गोपी है जो एकसन अलक भी ऊंदाब बाकी सब्सक्राइब की यह राश में जो नचने का तरीक है वो सब होगा था तो सिर्फ नारफज्योर महादेव का जो श्यूजी है उनका भोले भावाध्य उन नाच से भोड़ा तो इसी नाचे का जाए कहीं भी चला जाए तो उसी पर का जब नित्य होना लगा तो खृष्णू को थोड़ा शक हुगा कि यह कोई गोपी साधारन गोपी नहीं है तो ललिता जी हमेशा मतलड़ ललिता जी पूरा ध्यां रखते वी जब महारास हो तो उसमें कोई भवान की परकार के बिपत नाये की परकार के कोई बाधान आये तो ललिता जी इसका बहुत विश्यान रखे मैं भी नहीं जानते इसको पहली बार देख रही हुं और इतना गूंगण कर रिकाया चहरावी नहीं दिखा रही है ।ो यह सब देखके लाइलता जी गई उनके पाद और जैसे श्यूजी के मुख से पल्लू होता ना पल्लू हटाया तो देखा यह तो महादेव हैं और महादेव इतने सुंदर लग रहे थे कि आज भी अब ब्रज में जाएंगे तो महादेव आज भी उसी रुप में है गोपेश्वर महादेव के नाम से जैसे लेलता जी ने यह सब देखा तो महादेव शर्माग है और भगवान कि तो बहुत ही प्रसंद हुए कि अरे साक्षाद भोले वावावा शाक्षाद शंभू आये हैं मेरे रास में प्रवेश करने कि सबसे भवावान ने को पर्मिशन दिया कि ठीक है आज से जब भी मैं अब भावावा शचैना में जार्कुनिया के दिन तो जीन शिवजी का उस रास में आना वजित है मतर्ब शिव जी आ सकते हैं उंको शिव जी को पर्मिशन दिया तो बहुत आनंदित हुए और नाचने लगे भोले बहुत ही किरपालू है क्यूंकि वश्ना थे सदा कॉमल और व्रश्णों होने के नाते शिव जी बहुत ही किरपालू है और अपने भगतों को कुछ भी इच्छा हो एक मिन में पूरा कर देते इतना नहीं सोचते हैं देखे भगवान किस्ट के किस्ट की जो भक्ती करता है जिनकी पत्तनी लच्मी है लेकिश्ण के जितने भक्तों के सब कंगाल होंगे, थाकि भगवान उनसा सब छीन लेता है अशुरह certified ताकि दिए अशुरय में फस्के भगवान को दा भूल जाए लेकि महादेव के भक्त है ना मेहल है लिए उनके भग सब करोड़ पती मी लेंगे कि पीछे ना पढ़ रहें महादेव शीव जी क्या करते हैं अकर कोई भगत आया कि उनसे कुछ मांगता तो महादेव भड़ उसको देखे निप्टाते हैं कि चलो हटो ताकि उनको भजन करने में बाधा नाये तो इसी लातरि को मैं सब्सक्राइब करें करते हैं er भुवान के राज में प्रविश्का निकला है शिराद है हरे कि